Welcome है आप सबका आपकी अपनी YouTube channel entire educationist पर। डियर स्टूडेंट्स, आज की वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है सभी यूजी सेमेस्टर्स के लिए। सो वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखें। उससे पहले अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें। और अभी तक अगर आपने हमारे Whatsapp Group को ज्वाइन नहीं किया है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगी, वहां से जाके आप ग्रुप को ज्वाइन करें, जहां से आपको एजुकेशनल कंटेंट और बाकी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की जाती है। सो, काफ़ी स्टूडेंट्स मुझे मैसेजेस करते हैं एग्जामिनेशन हवाले से, क्योंकि काफ़ी स्टूडेंट्स को कुछ कंफ्यूजन्स हुए हैं। आज की इस वीडियो में आपके सारे क्वेश्चंस कंफ्यूजन्स दूर होने वाले हैं। जैसा आपको पता है, कश्मीर यूनिवर्सिटी ने BG third and fourth semester and sixth semester के एडवांस डेट शीट्स इशू किए हैं। BG third and fourth semester का एग्जाम बहुत ही नज़दीक है, होने वाला है। सो काफ़ी बैकलॉग कैंडिडेट्स मुझे मैसेजेस करते हैं। दो क्वेश्चंस जो उनके माइंड्स में कंफ्यूजन्स है कि सर हमारा बैच 2016 है, किसी का 2017, किसी का 2018, तो किसी का 2019। पहला कंफ्यूजन बैकलॉग कैंडिडेट्स को यह है कि जब हमने एग्जाम दिया था उस टाइम पे हमने एमसीक्यू टाइप में दिया था, तो आज Regular वालों के साथ हमारा एग्जाम किस मोड में होगा? तो इसका सिंपल सा आंसर है, आपका एग्जाम डिस्क्रिप्टिव टाइप में होगा। चाहे आपने अपने टाइम पे एग्जामिनेशन डिस्क्रिप्टिव टाइप में, चाहे आपने एमसीक्यू टाइप में दिया था, लेकिन आज जो आपका एग्जाम होगा वो डिस्क्रिप्टिव टाइप में होगा। ये सिर्फ बीजी थर्ड, फोर्थ या सिक्स्थ की बात नहीं है, चाहे फर्स्ट सेमेस्टर का कोई है, second semester, third, fourth, fifth और सिक्स्थ, बैकलॉग कैंडिडेट जो भी है, जो भी एग्जाम वो देगा। आज से कुछ मंथ पहले कश्मीर यूनिवर्सिटी ने ऑफिशियल नोटिफिकेशन इशू की थी, उसने एमसीक्यू सिस्टम को डिसमिस किया था। यानी अब जो भी एग्जाम्स होंगे, बैकलॉग कैंडिडेट होंगे चाहे Regular कैंडिडेट होंगे, उनका एग्जाम डिस्क्रिप्टिव टाइप में होगा। ये बात मैं ऑलरेडी पहले कई वीडियोस में कर चुका हूं, लेकिन फिर भी स्टूडेंट्स बार-बार यही क्वेश्चंस पूछते हैं कि हमारा एग्जाम किस टाइप में होगा। तो ये एक फाइनल आंसर है इसका, आपका एग्जाम डिस्क्रिप्टिव मोड में होगा। दूसरी बात जो बैकलॉग कैंडिडेट्स को कंफ्यूजन है, चाहे थर्ड सेमेस्टर के है, फोर्थ के है या फिफ्थ, सिक्स्थ, चाहे फर्स्ट सेकंड के है, वो उनका कहना है कि हमने जो अपने टाइम पे सिलेबस पढ़ा था तो वो एक सिलेबस था और आज जो सिलेबस है वो चेंज हुआ है। तो उनका कंफ्यूजन ये है कि हमारा एग्जाम अब नए सिलेबस के हिसाब से होगा या जो हमने पढ़ा था ओल्ड सिलेबस उसी के हिसाब से होगा। तो इसका आंसर है आपका एग्जाम अपने सिलेबस के हिसाब से होगा। जो भी बैकलॉग कैंडिडेट है, चाहे 2016 का है, 17 का है, 18 का है, 19 का है, 20 का है तो उसने जो अपने टाइम पे सिलेबस पढ़ा था कॉलेज में, उसका एग्जाम उसी सिलेबस के मुताबिक होगा। चाहे आप किसी भी साल एग्जाम दें, 2022, 23, 24, 25, जब भी आप सेमेस्टर एग्जाम दें तो आपका एग्जाम अपने ही सिलेबस का होगा। नया सिलेबस चाहे चेंज होता है या अगर चेंज ना भी होता है फिर भी आप अपना ही सिलेबस पढ़ें, पेपर आपको उसी सिलेबस के हिसाब से आएगा। पेपर में दोनों ऑप्शंस होंगे, Regular वालों का अगर चेंज हुआ होगा तो उनका पेपर अलग आएगा और बैकलॉग कैंडिडेट्स को अपना सिलेबस आएगा। सो आई होप कि इस वीडियो से आपके सारे डाउट्स क्लियर हुए होंगे। नेक्स्ट वीडियो में फिर आपसे मुलाकात होगी। Till then take care.